नमस्षिवाई, मैं J.S. शिवानन्द आप सभी का स्वागत करता हूँ मिर्तुन्जे के अर के अंदर और कुछ भाईयों का प्रश्ण है, कुछ माताओं का भी प्रश्ण है कि वास्तु क्यों कराना चाहिए, क्या होगा वास्तु कराने से और वास्तु का क्या रिलेवेंस है हमारी लाइफ के अंदर, क्या रोल है और ये किस तरह से काम करता है अगर हमें कराना चाहिए तो तीकि इसमें कई प्रश्ण होगे, लेकिन उत्तर सिंपली एक के साथ एक एक बनता जाएगा क्योंकि उत्तर होगा रिदम के साथ, आपको पूरा वीडियो समझना होगा थोड़ा सा समय लग जाए तो उसके लिए शिमा चाहूँगा पर आपके अंदर तक, आपके आउचेतन तक कोई चीज उतरनी चाहिए, ये जरूरी है पहले आप समझें कि आप एक सोल हैं, जैसे कि सब ही जानते हैं भारत वर्ष में तो सब को पताए कि हमें एक आत्मा हैं, हमें एक दिन जाना है आप ऐसे समझें अगर आप एक सोल हैं, तो सोल को जीने के लिए ये शरीर मिला इस शरीर के उपर के चार शरीर और जिसमें प्राण शरीर, मन शरीर, ग्यान शरीर और फिर आनन्द शरीर या जोतिर में शरीर आपका तो ये जो शरीर हो गए ये तो हो गए इस जोतिर में के लिए इस सोल के लिए इस शरीर के लिए जो घर होता है वो कौन सा घर होता है जो हम निर्मान करते हैं उसे कहते हैं छटा शरीर क्योंकि वो इस घर का है सबकॉंशेस जब इस शरीर के साथ अलाइन रहता है आप कहीं भी बाहर हो तो आपको क्या लगता है कि जल्दी से जल्दी हम घर पहुंचे और जैसे ही घर पहुंचते तो हम क्या कहते हैं अरे वाह हम अमारे घर आ गए हमें एक relaxation मिला हम ऐसा क्यों feel करते हैं क्योंकि जब हम इस शरीर में आ जाते हैं छटे शरीर में अपने घर में तो हम हमारे conscious and subconscious mind की वो सारी चीज़ों को वापिस से हमारे घर में relax कर देते हैं कहीं आत्रा पे होते हैं कहीं होटल में रुके होते हैं किसी के घर होते हैं सामान कहीं दर उदर होता है तो हम क्या करते हैं फिर उसे समेटते हैं कि चलो अब चलना है बैक पैक करना है आगे चलते हैं और जैसे हम अमारे घर आ जाते हैं हर चीज को हम अपनी अपनी जगह पर रखना शिरू कर देते हैं तो जब हम यात्रा पर होते ह वो पूरा सामान जिसमें रखा होता है और जब हम अपने घर आते हैं तो सारा सामान हर व्यवस्तित चीज अपनी जगह पर जो है तो हमारा सबकॉंशेट एंड कॉंशेसमेंड उसी के अनुसर काम करता है तो आप जितना सोचते हैं उसका प्रभाव आपके घर पर पड़ता है और एवन यदि घर में कोई चीज आपके एव्यवस्तित है या कोई जोन आपका ऐसे जगह पर है जहांसे वो नेगेटिव एनरजी या मान लिजे किसी ने क्लटर कर रखा हो इस्टोर बना रखा हो या और भी कोई ऐसी चीज हो जहांसे नेगेटिव एनरजी दे रहा है तो वो आपको इफेक्ट तो करेगी क्योंकि आप अपने घर से जुड़े हुए हैं अगर कहीं दूर भी होते हैं तो आपको यह पता होता है मेरा ये सामान वहां रखा है मेरा बैड वहां रखा हुआ है म तो आप दूर होकर भी अपने घर से कितने कनेक्टेड हैं तो जब आप घर में होते हैं तो भी आप कनेक्टेड होते हैं जिस प्रकार मानली जी की एक डॉक्टर है आपके शरीर में यदि मैगनिशियम कम है कैल्शियम कम है कुछ भी कम है तो वो उसी की गोली आपको देते ताकि आपको उसमें relief आए iron कम है तो iron का मिलता है कि बस relief आए आपका humoglobin सही हो जाए यही होता है तो यदि आपके घर में भी कोई zone कम है और उस अर्थ के अंदर किसी metal की जो energy है अगर कम है तो उसको लगाने के लिए metals भी लगाते हैं कुछ यंतर भी लगते हैं कुछ अलग-अलग जैसे energies हैं chanting's हैं आपका meditations हैं तो यह जो सारी चीज़े हैं यह आपकी घर की energy को align करने के लिए है ताकि आपका शरीर इस घर की energies के साथ align रहे उससे जुड़ा रहे घर में कोई बदलाव हो तो आपका subconscious उसे बहुत जल्दी receive कर लेता है इसलिए कि हम कहते हैं कि वास्तु कराना चाहिए क्यों वास्तु सम्मत यदी कोई energies और वैसे भी मृत्यूंजय केर में तो energy के उपर काम किया जाता है तो यदी आपकी energies कहीं पर घर के अंदर किसी zone में किसी जगह पर weak है और हम उसे treat करके उसे enhance करते हैं तो वो enhancing आपकी body के अंदर भी होती है वो subconsciously होती है और आपका subconscious उसे receive कर लेता है बहुत अच्छे तरीके से absorb कर लेता है और आपकी life में changes आना शिरू हो जाते हैं तो पहली चीज़ तो यह कि वास्तु इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप अपनी life के अंदर क्या goal manifestation चाहते हैं आप क्या करना चाहते हैं आपका क्या vision है क्या आपके घर की उर्जा को आप अपने शरीर के माध्यम से वहां लगा पा रहे हैं जहां से आपको fruitful results लेने हैं या आपको आपके जीवन में कुछ प्राप्त करना है यह है तो वास्तु इसलिए कराना चाहिए ताकि आप align हो जाएं और basically पंच्चतत्वाई हैं जैसे आपके शरीर में पंच्चतत्वे हैं वैसे ही इस घर के अंदर भी पंच्चतत्वे हैं पहले तो वो balance होते हैं फिर जाप आप नांगल करते हैं महुरत निकालते हैं बोज कर आते हैं तो उसका क्या मतलब है कि सारे देवताओं का आवान करते हैं कि आप आएं इस्तापित हो जागरेत हो और हमें सहयोग परदान करें कि हमारा वरतमान जीवन जो हम जी रहे हैं वो सुखद हो, संपन हो और सफल हो तो ये एक अलग-अलग dimension पर है बेसिक पर होता है फिर एक advance लेवल पर भी होता है फिर एक goal manifestation लेवल पर होता है जहां पर आप higher dimension में create कर सकते हैं आपको आपकी क्या goal manifestations करनी है ये वास्तु इसलिए जरूरी है आप नहीं कराते हैं तो उसके अगर आपका balance है तो ठीक है बाकि जैसे भी अंतरदशा, प्रतेंतरदशा, महादशाएं चलती हैं तो उसमें हो सकता है कि घर में 10 member हो 9 को प्रभावना रहा हो तो एक को आ रहा हो तो लोग क्या कहते हैं अरे हमें तो कुछ हो नीरा लेकिन उस बेचारे एक की कोई नहीं सुनता जो प्रभावित हो रहा है पता लगा कि जैसे उसकी दशा, आटी, अंतर, दशा, आटी फिर किसी दूसरे को होता है फिर वो नौवा वो पॉजिटिव हो जाता है तो दस्वे को यही कहता है अरे हमें तो कुछ नहीं हो रहा है तुझे ही हुए जा रहा है इसलिए कोई भी चीज जो बारिक से बारिक है यदि आपके जीवन में कहीं आपको प्रभावित कर रही है तो उसे हमें सर्च करना जरूरी है ढूनना जरूरी है जब ये ज्ञान सनातन का आप लोगों के घर में है आप लोगों के पास है तो इसके माध्यम से सहायता ले करके आप सर्च करें कि आपके जीवन की जो परेशानी है उससे आप कैसे निजात पा सकते हैं, उससे आप कैसे बाहर आ सकते हैं, इसको समझना बहुत जरूरी है, तो वास्तु क्यों कराना चाहिए, यह आपको लाभी प्रदान करेगा, और आपके घर में यदि कहीं भी कोई ऐसी जगह हो जाती है, जिसको आप ज़्यादातर यूज नहीं लेते, या वहाँ अंधेरा जैसे होता है, या क्लटर ज़्यादा हो जाता है, तो नेगेटिव एनर्जी इसको रुखने के लिए प्रॉपर इस्थान मिल जाता है, क्योंकि अट्रेक्ट एनर्जी, आप कहीं घर का कोना, यदि कहीं नेगेटिव हुआ पड़ा है, ज जब वो इस्थान पाती है, तो आपको पता भी नहीं होता, क्योंकि आपका ध्यान तो कभी जाता ही नहीं है, कि वहाँ आपको सफाई करनी है, वहाँ आपको वहाँ से चीजे हटानी है, क्योंकि आपके घर का एक वह ऐसा कोना हो गया, जहाँ आपको देखने की जगवती गरों में लोग टांड बना लेते हैं, कोई स्टोर बना दिया, गली के अंदर बना दिया या कहीं भी बना दिया, तो उसका इतना नकारात्मत प्रभाव होता है, जो आप सोच नहीं पाते आपको तो लगता है क्या होगा, दुनिया ऐसे ही कहती है, लेकिन नहीं जी उसका प्रभाव होता है लेकिन आप समझेंगे तभी होगा अगर आप इग्नोर करना चाहेंगे तो इग्नोर आप किसी भी चीज़ को कर दीजे कर सकते हैं एक छोटी भी फुनसी भी बड़ा नासूर कभी बाद में बन जाती है लेकिन लोगों के जब बन जाती है तब उनको इसका प्रभाव पता लगता है फिर वो जगे जगे भागते हैं और हो सकता है कि कोई सही जगे अगर आपको नहीं मिली तो फिर नुपसान किसका होगा ये सोच के थोड़ी थोड़ी सी चीजे हैं वहम डालने वाले चीजे नहीं लेकिन इन पर विचार करना इसलिए आवश्चक है क्योंकि आपके घर का ही वो इस्सा है जैसे शरीर के अंदर आपके अंग प्रभाव